Indian domestic cricket में इन दिनों अंडर 23 कर्नल C K Nayudu trophy खेली जा रही है। इस टूर्नामेंट में आंध्र प्रदेश के एक बल्लेबाज Vamshhi Krrishna ने अपनी दमदार बल्लेबाजी से सबको हैरान कर दिया है। 22 साल के इस युवा बल्लेबाज ने टेस्ट क्रिकेट के परफॉर्मेंस वाले टूर्नामेंट में टी ट्वेंटी जैसी तूफानी बल्लेबाजी की और एक ही Over में लगातार छह छक्के जड़ दिए। इतना ही नहीं, वामशी की इस धुआंधार बल्लेबाजी का Video खुद बीसीसीआई ने जारी किया है, जो कि सोशल मीडिया पर बड़ी तेजी से Viral हो रहा है। आपको बताना चाहेंगे कि अंडर 23 कर्नल C K Nayudu trophy में आंध्र प्रदेश और रेलवे के बीच एक मैच खेला गया। इस मैच में पहले बल्लेबाजी करने उतरी आंध्र प्रदेश टीम के सलामी बल्लेबाज Vamshhi Krrishna ने रेलवे के स्पिनर दमनदीप सिंह की एक Over में लगातार छह छक्के जड़ डाले। इतना ही नहीं, वामशी ने सिर्फ चौसठ गेंदों पर 110 रन की ताबड़तोड़ शतकीय पारी खेली। उन्होंने कमाल के प्रदर्शन के दम पर आंध्र प्रदेश की टीम ने पहली पारी में 378 रन का स्कोर खड़ा किया। Vamshhi Krrishna एक Over में छह छक्के लगाने के बाद रवि शास्त्री, युवराज सिंह और ऋतुराज गायकवाड़ के क्लब में शामिल हो गए हैं। वहीं रेलवे की ओर से एस आर कमान और एम डी जायसवाल ने सार्वजनिक तीन तीन विकेट लिए। आपको बताना चाहेंगे कि विशाखापत्तनम के Y S Raja Reddy C S cricket stadium में खेले गए इस मैच में आंध्र प्रदेश की 378 रन के स्कोर पर समेटने के बाद रेलवे ने भी बल्लेबाजी में दम दिखाया। रेलवे के ओपनर अंश यादव ने गेंदबाजी की जमकर धुलाई करते हुए पाँच सौ सत्तावन गेंदों पर चौदह चौके और दो छक्के की मदद से दो सौ अठासठ रन बनाए। इसके अलावा रवि सिंह ने भी 311 गेंदों पर 17 चौके और 13 छक्के की मदद से दो सौ अट्ठावन रन बनाए। इतना ही नहीं, अंजित यादव ने 219 गेंदों पर 13 चौके और दो छक्के लगाकर 133 रन की शतकीय पारी खेली। हालांकि ये मैच ड्रॉ पर खत्म हुआ।